Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है एक नवंबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में करेन्ट अफेयर्स की क्विज है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर लें यदि आप पहली बार विजिट करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे दोस्तों, ठीक है। चलिए, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए करेन्ट अफेयर्स का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, पहला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी अफ्रीका के किन तीन देशों की यात्रा पर जाएंगे? दोस्तों जो अपने उपराष्ट्रपति जी हैं एम वेंकैया नायडू जी, अफ्रीका के बोत्सवाना, मलावी और जिम्बाब्वे, यानी ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ये सभी इन तीनों देशों की यात्रा पर जाएंगे। देखिए आपको बता दें कि जो भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने अपनी पहली अफ्रीका यात्रा शुरू कर दी दोस्तों, और अपने हफ्ते भर की लंबी यात्रा में वह बोत्सवाना, जिम्बाब्वे और मलावी जाएंगे और वहाँ तीनों देशों के प्रमुखों, व्यापार मंच और भारतीय समुदाय को संबोधित करने के साथ वार्ता निर्धारित करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, पहले चरण में उपराष्ट्रपति तेरहवें वार्षिक वैश्विक प्रदर्शनी के आधिकारिक उद्घाटन में भाग लेने के लिए बोत्सवाना की राजधानी गैबोरोन पहुंचेंगे, जहां 25 भारतीय कंपनियां पहली बार भारत के आर्थिक और औद्योगिक सिद्धों को प्रदर्शित करने के लिए भाग ले रही हैं। और दोस्तों वहीं दूसरे चरण में वो जिम्बाब्वे जाएंगे और अंतिम चरण में वह मलावी जाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे तीनों कंट्रीज़ की बात हो रही है, बोत्सवाना, मलावी और जिम्बाब्वे की। तो बोत्सवाना की राजधानी क्या है? गैबोरोने है, करेंसी है बोत्सवाना पुला। मलावी की बात करें तो मलावी की राजधानी है लिलोंगवे और मुद्रा है मालवियन क्वाचा। बात करें जिम्बाब्वे की तो जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे और राष्ट्रपति है एमरसन मानगोवा, ठीक है। जो जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति कौन है? एमरसन मानगोवा, ठीक है, एमरसन मानगोवा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर बात हो रही उपराष्ट्रपति की, तो उपराष्ट्रपति उस उपराष्ट्रपति से रिलेटेड एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाता है कि उपराष्ट्रपति पद की संकल्पना किस देश से ली गई है, तो ये ली गई है अमेरिका से। और इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा था राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है, तो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। आर्टिकल 63 के तहत उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान है और आर्टिकल 64 के तहत राज्यसभा का पदेन सभापति होता है भारत का उपराष्ट्रपति, वर्तमान में एम वेंकैया नायडू जी हैं। इसके अलावा उपराष्ट्रपति की जो न्यूनतम आयु होती है कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए। उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है, कार्यकाल 5 वर्ष का निर्धारित किया गया है। इसके अलावा दोस्तों जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, सिंपल सा क्वेश्चन, तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन देश के पहले उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। देश के पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे, ठीक है।
तो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू अफ्रीका के किन तीन देशों की यात्रा पर जाएँगे? ये जाएँगे बोत्सवाना, मलावी और जिम्बाब्वे। इनको आप यदि आपके पास मैप है, वर्ल्ड मैप, तो अब इन तीनों कंट्रीज़ को देखिए आप, बोत्सवाना, मलावी और जिम्बाब्वे, उस वहाँ पे भौगोलिक स्थिति देखिए वहाँ की, है ना। तो ऐसे आपको पूरा बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों यदि आपके पास मैप नहीं है, वर्ल्ड मैप, इंडिया मैप, तो आप ले लीजिए, और जिस भी स्टेट से हैं आप वहाँ का मैप ले लीजिए। मैं पहले भी एक बार पहले बोला था आपको, तो आप लोग अपने पास मैप जरूर रख के पढ़ा करें। जो भी मैं कंट्रीज़ बोलूँ या जो भी स्टेट की बात करूँ इंडिया में, तो आप फटाफट मैप में देख लिया करें, तो आपको जो चीज़ें बिल्कुल याद हो जाया करेंगी। ठीक है, चलिए इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा सारी बहुत सारी जानकारी देता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखें दोस्तों। वीडियो अच्छे लगे तो बहुत मेहनत लगती है करंट अफेयर्स वीडियो तैयार करने में, प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिए। टारगेट है आज के वीडियो का ग्यारह हज़ार लाइक्स, आप लोग लाइक करने में कंजूसी करते हैं दोस्तों, प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, बहुत मेहनत लगती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी का अनावरण किसने किया है? तो ये तो आप सबको पता है, बहुत चर्चित क्वेश्चन रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है। तो इसका किया अपने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने किया, नरेंद्र मोदी जी ने। देखिए आपको बता दें कि नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात के नर्मदा जिले में सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ तैंतालीसवीं जयंती पर उनके स्मारक का उद्घाटन किया है, ठीक है, और इसे स्टैचू ऑफ यूनिटी का नाम दिया है। और बात आप बता दें दोस्तों कि कांस्य की यह मूर्ति 600 फीट यानी एक सौ बयासी मीटर ऊंचाई वाली दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है। यहाँ पे आपको ये फैक्ट याद रखना है, अक्सर पूछ, ये पूछ लिया जाएगा कि एक सौ बयासी मीटर इसकी ऊंचाई, ठीक है, 600 फीट एक सौ बयासी मीटर, और कहाँ पे है? गुजरात के नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, और दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है ये। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि चीन के स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध जो कि एक सौ तिरपन मीटर इसके बाद है, सेकंड नंबर पर आ जाएगी, और संयुक्त राज्य अमेरिका की स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है 93 मीटर है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इसमें लगभग उनतीस सौ नवासी करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है, ठीक है, लगभग 33 महीने लग गए हैं, ठीक है। 2014 में इसका उद्घाटन हुआ था। तो काफ़ी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी का अनावरण किसने किया है? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने किया है, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में कुछ और बता दूं, सात मंजिला इमारत जितना इसका ऊंचा चेहरा इनका है, और इंसान के गद से बड़े होंठ और आंखों के जैकेट कितना बटन है, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों इसमें कि 6.5 तीव्रता का भूकंप और 220 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाली हवा भी इसको इस पर नहीं कर पाएगी असर, ठीक है, असर नहीं कर पाएगी। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये भी याद रखना है आपको कि यहाँ के इसके जो वास्तुकार थे दोस्तों, वास्तुकार डिजाइनर कौन थे इस मूर्ति के, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो वास्तुकार थे राम भी सुतार, राम भी सुतार इसके कौन थे, वास्तुकार थे, ठीक है, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में गुजरात के। चलिए, तो ये आपको फैक्ट स्टैचू ऑफ यूनिटी से रिलेटेड याद रखना है, और दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि नेशनल यूनिटी डे यानी राष्ट्रीय एकता दिवस हर वर्ष इकतीस अक्टूबर को भारत के लोगों द्वारा मनाया जाता है।
और यह सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है, जिन्होंने वास्तव में देश को एकीकृत किया था, ठीक है। और इस आयोजन का जश्न मनाने के उद्देश्य 2014 में इकतीस अक्टूबर को हर वर्ष भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय एकता दिवस शुरू किया गया था, ठीक है। 2014 शुरू किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर, जिन्होंने देश को एकीकृत किया था। तो राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को। दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, इसलिए आपको यहाँ पे याद रखना है। और अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे दो अक्टूबर की, दोस्तों दो अक्टूबर को प्रतिवर्ष क्या मनाया जाता है? गांधी जयंती आप सबको पता है। उसके साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है, साथ ही साथ लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती भी मनाई जाती है, ठीक है, दो अक्टूबर को। ग्यारह अक्टूबर की बात करें तो ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग, राष्ट्रीय बालिका दिवस की बात करें तो ट्वेंटी फोर जनवरी, चौबीस जनवरी को, जबकि अंतर्राष्ट्रीय की कब मनाया जाता है? ग्यारह अक्टूबर को। बात करें अगर यहाँ पे चौबीस अक्टूबर की, दोस्तों चौबीस अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के 193 मेंबर हैं, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, पाँच स्थायी सदस्य होते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरेस, जो कि पुर्तगाल से हैं, ठीक है। तो राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है दोस्तों प्रतिवर्ष इकतीस अक्टूबर को, ठीक है, नेशनल यूनिटी डे। चलिए वीडियो आप डेली, आप लोग डेली मॉर्निंग में पाँच बजे जरूर देखा करें दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दिया करें दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें जल्दी से। अगला क्वेश्चन है, किसे ग्लिट्समैन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? दोस्तों ग्लिट्समैन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा मलाला यूसुफजई को, ऑप्शन बी मलाला यूसुफजई। देखिए आपको बता दें कि नोबेल पुरस्कार विजेता है मलाला यूसुफजई को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय द्वारा लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए उनके कार्यों के लिए सम्मानित किया जाएगा। और हार्वर्ड कैनेडी स्कूल ने कहा है कि यूसुफजई को 6 दिसंबर को एक समारोह में 2018 को ग्लिट्समैन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। अब वह 20 वर्ष की आयु के हैं। बता दें कि यूसुफजई इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के छात्र हैं और ग्लिट्समैन पुरस्कार दुनिया भर में जीवन की गुणवत्ता में सुधार और सक्रियता के लिए ये दिया जाता है, ठीक है। तो याद रखें जीवन में, दुनिया भर में जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही मलाला यूसुफजई की, तो मलाला यूसुफजई के बारे में आपको पहला की पहले बता चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से बता देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। देखिए मलाला यूसुफजई आपको बता दें कि बच्चों के अधिकारों के कार्यकर्ता होने के लिए जाना जाता है इनको, और इन्हें 2014 में शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों बता दें आपको कि इनके अलावा इनको और भी पुरस्कार मिल चुका है। अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार मिल चुका है 2011 में, 2013 का भी अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार मिल चुका है। सखारोव पुरस्कार 2013 में मिला था मलाला यूसुफजई को, ठीक है। यूरो संसद द्वारा वैचारिक स्वतंत्रता के लिए सखारोव पुरस्कार प्रदान किया गया था, ठीक है। और नोबेल पुरस्कार की बात करें तो इनको जो है तो बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ और सभी के शिक्षा के अधिकार के लिए संघर्ष करने के लिए भारतीय समाजसेवी जो कैलाश सत्यार्थी के साथ संयुक्त रूप से दिया गया था शांति का नोबेल पुरस्कार। और आपको बता दें कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली मलाला यूसुफजई दुनिया की सबसे कम उम्र की विजेता हैं, ठीक है, सबसे कम उम्र की विजेता हैं। तो ये भी फैक्ट यहाँ से आपको क्लियर हो जाता है, ठीक। कैलाश सत्यार्थी मलाला यूसुफजई को संयुक्त रूप से दो हज़ार चौदह में मिला था। कैलाश सत्यार्थी का जो एक आंदोलन है बचपन बचाओ आंदोलन के लिए, ठीक है।
सोनम वांगचुक की बात करें तो अभी आपको बता दें, याद दिला दें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2018 में मिला है भरत वाटवानी और सोनम वांगचुक को। ठीक है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1957 में हुई थी। कब? 1957 में। ध्यान रखिएगा, नोट करते चलिएगा। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में कभी-कभी आते जाते रहते हैं, रिपीट होते रहते हैं। ठीक है, चलिए, और ये जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है फिलीपींस कंट्री द्वारा दिया जाता है। ठीक है, यही क्वेश्चन घुमा फिर आके पूछ लेता है, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं दोस्तों, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत को कौन सा स्थान मिला है? दोस्तों मैं आपको क्लियर कर दूं कि इंडेक्स से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है। तो ease of doing business report में मिल गया दोस्तों भारत को सतहत्तरवां रैंक। कौन सा रैंक मिल गया है? सेवेंटी सेवेंथ। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि विश्व बैंक ने अपनी ताज़ा डूइंग बिजनेस रिपोर्ट नई दिल्ली में जारी कर दी और भारत ने व्यापार करने की क्षमता में तेईसवीं रैंक की छलांग लगाई है और साल 2017 की सौवें स्थान से उछाल मारकर सतहत्तरवें स्थान पर आ गया है। और वर्ल्ड बैंक ने एक सौ नब्बे देशों की सूची में ये लिस्ट जारी की है। और दोस्तों भारत के लिए इसलिए भी अहम है क्योंकि पिछले साल भारत ने ease of doing business ranking में तीस रैंकिंग छलांग लगाई थी और एक सौ तीसवें स्थान से सौवें स्थान पर आ गया है। ठीक है, तो अभी वर्तमान में सतहत्तरवें रैंक पर आ गया, ठीक है, सेवेंटी सेवेंथ। बात करें अगर 2018 2017 में तो सौवें रैंक पर था, ठीक है, 2018 में सतहत्तरवां था और 2016 में भी एक सौ तीस। अभी आपको करंट का याद रखना है, सेवेंटी सेवन नंबर पर है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के पहले सावरेन ब्लू बॉन्ड की शुरुआत किस देश ने की है? दोस्तों विश्व के पहले सॉवरेन ब्लू बॉन्ड की शुरुआत की है सेशल्स ने। ठीक है, सेशल्स, ऑप्शन सी। देखिए आपको बता दें सेशल्स गणराज्य ने दुनिया का पहला सॉवरेन ब्लू बॉन्ड लॉन्च किया है। और आपको बता दें कि जो एक सतत साधन है, टिकाऊ समुद्री और मत्स्य पालन परियोजनाओं को समर्थन करने के लिए डिजाइन किया गया है। ठीक है, ब्लू बॉन्ड। और आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों में 15 मिलियन अमेरिकी डॉलर जुटाए हैं। सेशल्स की बात करें तो इसकी राजधानी क्या है? विक्टोरिया, और करेंसी है रुपया, सेसेलियस रुपया है। ठीक है, तो विश्व के पहले सॉवरेन ब्लू बॉन्ड की शुरुआत किसने की है? सेशल्स ने। जापान की राजधानी है टोक्यो, वर्तमान पीएम है शिंजो आबे। मैं आपको जापान के बारे में कल ही बताया था, तो कल की वीडियो आप जरूर देख लें। डेली वीडियो जरूर देखा करें। आपका करेन्ट अफेयर्स के साथ साथ मैं जो जीके वाला सेक्शन है, काफ़ी सारे फैक्ट मैं आपको बताता हूँ। अभी हाल ही में जो यूपी पीसीएस का पेपर होता तो काफ़ी स्टूडेंट ने हमारे कमेंट किया था सर आपका करेन्ट अफेयर्स के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए थे। तो आप लोग डेली जरूर देखा करें दोस्तों, मेरा यही प्रयास रहता है मैं आपके लिए बेस्ट से बेस्ट मटेरियल प्रोवाइड कर सकूँ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एफ टी आई आई के अध्यक्ष पद से इस्तीफा किसने दे दिया है? दोस्तों एफ टी I आई के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है अनुपम खेर ने। ठीक है, अनुपम खेर। देखिए आपको बता दें कि अभिनेता अनुपम खेर ने film and television institute of India, F T T I का फुल फॉर्म क्या है? Film and television institute of India के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। इसके लिए उन्होंने एक अंतर्राष्ट्रीय टीवी शो में प्रतिबद्धताओं का हवाला देते हुए कहा कि उन्हें अमेरिका में रहना है और सूचना, राज्य और प्रसारण के लिए उनके इस्तीफे का पत्र जो है मंत्री, सूचना और राज्य प्रसारण मंत्री कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौर ने स्वीकार कर लिया है। ठीक है, तो ये एफ टी टी आई के बारे में भी आपको कुछ बता देता हूँ मैं।
देखिए दोस्तों, जो एफटीटीआई है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1960 में। ठीक है 1960 में। Film and television institute of India. यह संस्थान भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वशासी संस्था है। ठीक है, चलिए तो एफटीटीआई के अध्यक्ष पद से इस्तीफा किसने दे दिया? अनुपम खेर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। टेक्नोलॉजी शिखर सम्मेलन दो हज़ार उन्नीस का भागीदार देश कौन सा होगा? तो दोस्तों आपको बता दें पच्चीसवें D S T C I I technology शिखर सम्मेलन 2019 के लिए भागीदार देश होगा नीदरलैंड। ठीक है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री आपको बता दें कि जो डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह ने घोषणा की है 2019 में आयोजित होने वाले डीएसटी टेक्नोलॉजी शिखर सम्मेलन में नीदरलैंड साझेदार देश होगा और डॉक्टर हर्षवर्धन ने प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के लिए सिल्वर जुबली संस्करण 2019 के पहले दिन कार्यक्रम में घोषणा की है। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपको राइट आंसर हो नीदरलैंड। अब देख लेते हैं दोस्तों, मैंने जो कल क्वेश्चन पूछा था, एक दिवसीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दस हज़ार रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो बन गए हैं अपने कैप्टन विराट कोहली जी। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, ठीक है, और डिटेल में लिखा था। आप देख लेते हैं आज का सवाल, जिसका आंसर आपको जरूर कमेंट बॉक्स में लिखना है, साथ ही साथ डिटेल में लिखना है। भारत के सबसे बड़े शुष्क डॉक्स की आधारशिला कहाँ रखी गई है? यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने जो है पूरे अक्टूबर मंथ का एक अक्टूबर से इकतीस अक्टूबर तक का करेन्ट अफेयर्स का वीडियो तैयार किया है। जस्ट यहाँ पे भी एंड स्क्रीन में आएगा, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करके आप देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आप वो वीडियो देख लेंगे तो आपका अक्टूबर मंथ का पूरा करेन्ट अफेयर्स कवर हो जाएगा। टॉप सेवेंटी क्वेश्चन मैं कवर किया हूँ, तो फटाफट वीडियो देख लीजिए। वीडियो लाइक जरूर किया करें दोस्तों, ये अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि मुझे नोटिफिकेशन नहीं मिलता दोस्तों डेली। नोटिफिकेशन के लिए आप जो है बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।